Hello everyone and welcome to Flyhigh Tutorials. Guys, आज हम इस शॉर्ट प्रेजेंटेशन में बात करेंगे कि bode plot से आप किसी भी सिस्टम के टाइप को कैसे डिफाइन कर सकते हैं। ये कैसे बताएंगे आप कि किसी सिस्टम का टाइप क्या है। कुछ लोगों की क्वेरी होती है ये, तो इस शॉर्ट प्रेजेंटेशन में हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो अगर आप चैनल पर न्यू हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है उसको प्रेस कर दीजिए ताकि टाइमली आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। और जो चैनल है हमारा नॉन टेक सब्जेक्ट से रिलेटेड फ्लाई हाई क्लासेस के नाम से, उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो गाइस सपोज कीजिए कि कोई आपका control system है जिसका ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन है जीएस, ठीक है, और यहाँ पर एक चीज हमने कंसिडर की है कि जो इसका फीडबैक है वो यूनिटी है, यानी कि H S is equal to one है। तो ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन जो G S is equal to आप किस तरीके से लिख सकते हैं, जो इसकी एक जनरल हम लिखते हैं तो वो होता है K T A S plus one. K आपको पता है कांस्टेंट है और टी आपका टाइम कांस्टेंट है, ठीक है। तो ये मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। T S plus T B S plus one up to T M S plus one, ये मैंने न्यूमरेटर पार्ट लिखा है। अपॉन में हम लिख देते हैं S raise to the power N और नीचे आ जाएगा आपका T one S plus one, T two S plus one up to T P S plus one, ठीक है। ये जो पी या टू वन है ये सबस्क्रिप्ट है। तो अब यहाँ पर आप देखेंगे तो डिनोमिनेटर में आपकी एक टर्म है S raise to the power N, और ये क्या रिप्रेजेंट करती है, मैं कई बार आपको बता चुका हूँ। ये रिप्रेजेंट करती है कि पोल्स कितने हैं आपके ओरिजिन पे, ठीक है, और यही सिंपली आपके डिफाइन करेगी कि टाइप क्या होगा आपके सिस्टम का। फॉर एग्जाम्पल अगर n इज इक्वल टू आपका जीरो है तो ये आपका type zero system है। उसी तरीके से n इज इक्वल टू अगर वन है तो ये आपका type one system है। उसी तरीके से अगर n is equal to two है तो ये आपका type two system है, ठीक है। तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। उसी तरीके से इसमें एक चीज और आप ध्यान रखें, bode plot के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें कि type zero system के लिए जो स्टार्टिंग लाइन होती है स्लोप की, ठीक है, जो आपकी स्टार्टिंग लाइन है स्लोप की वो होती है आपकी जीरो डेसिबल पर डिकेड, ठीक है। उसी तरीके से type 1 system के लिए जो स्टार्टिंग लाइन है स्लोप की वो होती है माइनस ट्वेंटी डेसिबल पर डिकेड, और type 2 system के लिए जो स्टार्टिंग लाइन होगी स्लोप की वो होगी माइनस फोर्टी डेसिबल पर डिकेड, ठीक है। तो ये कुछ जनरल बातें थी जो आपको पता होनी चाहिए। कई बार किसी एक एग्जाम में आपसे एमसीक्यू में इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आई होप ये अब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ भी जिनके लिए आप समझते हैं कि लेक्चर इंपॉर्टेंट है। और Facebook Page को लाइक कीजिए, ट्विटर पर फॉलो कीजिए, लिंक मैंने सभी के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। और पूरे जो हमारी सीरीज है लेक्चर सीरीज, उनको देखने के लिए इन वीडियोस पर आप क्लिक कर सकते हैं। और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.